आपको सभी स्रोताओं का भक्तों का और सब्सक्राइबर बंदूओं का एक बार फिर से स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है स्रोताओं आपका ध्यान मैं नल पुराण इतिहास के 32 में एपिसोड से जोड रहा हूँ 32 में मैंने आपको बताया था दम्यंती की सगाई और उसमें राजा भीम भीमशिकर नरेश दो हंसों को दम्यंती की सगाई करने के लिए इंद्र लोग भेजते हैं परंतु वे दोनों हंस राजा नल के बाग में गिर जाते हैं और जहां चुहे उनके पंखों को काट देते हैं और राजा नल उन हंसों को अपने घर ले जाते हैं जहां राजा नल की माता मंझारानी देवी की आराधना करके मोतियों की बरसा करा लेती है और दोनों हंस आराम से राजा नलके यहां रह रहे हैं अब देखिए स्रोता हो जब हंसों को रहते रहते छे महीने का समय ब्यतीत हो गया बीत गया तो उन हंसों के दुबारा पंक आ गई और हंस उड़ने लायक हो गई जब हंस उड़ने में सक्छम हो गई तो एक दिन हंस और हंसनी मन में विचार करने लगे कि देख हंसनी इस राजा नल ने हमें छे महीने तक रखाए और हमारी बहुत सेबा की है मोती खिलाए हैं बड़े लार से रखाए और जिस सिक्का को लेकर के हम इंद्रपुरी जा रहे हैं उस सिक्का को हम राजा नल पर चढ़ा देते हैं क्योंकि राजा नल से सुन्दर तो स्वैम देवराजिंदर भी नहीं है ये तो ऐसे प्रतापी राजा हैं बड़े दयावान राजा हैं कि इन्होंने तो छे महा तक अपने माता पिता की कोई सेवा नहीं करता हमारी सेवा की है तो ऐसे दयावन्त राजा के लिए हम दम्यंती की सगाई करना चाहते हैं तो हंस और हंसनी ये दोनों बिचार बेमर्स कर रहे हैं हंस कहने लगा हंसनी यदी हम सगाई इस राजा नरके यहां करते हैं तो हमारे महराज भीम क्रोदित होंगे और राजा क्रोधे तो करके हमें मरवा सकते हैं तो हंसनी कहने लगी महराज मरने से तो हम बड़ी मुश्किल से अब बचे हैं और यदि राजा भीम हमें मरवा भी देगा तो भी कोई बात नहीं है यदि महराज भीम हमें फासी की सजा भी देगा तो भी कोई डर नहीं है परंतु हम ये सगाई राजा नल पर चढ़ा देते हैं ये सिक्का राजा नल पर चढ़ा देते हैं दम्यंती की सगाई राजा नल के साथ कर देते हैं हेस रोताओ ये हंस हंसनी बिचार करके एक दिन राजा नल के पास आते हैं और राजा नल से कहने लगे कि देखिए महराज अब हम जाना चाहते हैं तो नल कहने लगा देखो मित्रो आप आराम से जाईए और जो काम आपके महराज ने दिया है उसे सहर्स करके आईए हंस कहने लगा महराज नल हम आपसे एक निवेदन करना चाहते हैं तो ये बात सुनकर के राजा नल कहने लगे कहो हंसो क्या निवेदन करना चाहते हैं कि देखो महराज आपने छे माहा तक हमें सरण प्रदान की हमारी सेवा की और हमारे अबपंख आ गए तो हम उड़ने में स इसलिए हम आपको आपके उपकार के बदले में कुछ करना चाहते हैं। राजा नल कहने लगे कहो मित्रो आप क्या कहना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। बैसे तो मेरा जो कर्म था मैंने किया, आपकी सेवा करना मेरा सबसे बड़ा धर्म था उस समय, क्योंकि आपको मेरी आवसक्ता थी, तो ये बात सुनकर के हंस और हंसनी कहने लगे, कि महराज नल, राजा भीम की पुत्री दमियंती परम संद्री है, उसके समान संदर इस्त्री देव लोक में भी नहीं है, इसलिए हम उसकी सगाई आपकी करके जाते हैं, जो सिक्का राजा भीम ने इंद्र के लिए भेजा था, उस सिक्का को तुम पर चड़ा कर जाते हैं, देखिए स्रोताओ, राजा नल कहने लगा, अरे हंसो, मेरे तो पहले से ही गजमोतनी राणी है, मेरी राणी परम संदर है, समस्त बिद्याओं में निधान है, इसलिए मैं ये सिक्का नहीं ले सकता, तो हंस कहने लगा, महराज देखिए, राजाओं के तो सौ सो राणिया रहती थी, तुम्हारे पिता महराज वीर सेन के यहां भी 101 राणी थी, हे राजन, तुम दोस्त बिभा करने में डर रहे हो, जबकि राजा तो सौ सो राणी रखते थे, नल कहने लगा, देखो हंसो, मैं बिभा अवस्य कर सकता परंतु मेरी जो राणी है गजमोतनी, मैं उसे बचन दे चुका हूँ, कि मैं दूसरा विभा नहीं करूँगा, परंतु हंस कहने लगे महराज, इसमें क्या दिक्कत है आपको, दो व्यहा करना तो राजाओं के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, आप ये सगाई ले राजा नल कहने लगा, देखो हंसो, तुम्हें एक सर्थ पर मेरी सगाई करनी पड़ेगी, मैं तुम्हारा निवेदन सुईकार करता हूँ, कि तुम्हें ये सगाई चुपचाप चल करके, जहां घुड़ साल है, वहां करनी पड़ेगी, वहां कोई नहीं होगा, केबल मैं चड़वा लीजी, देखिये सरोताओ, राजा नल हंसों के कहने से तैयार हो जाते हैं दूसरी सगाई लेने के लिए, और आजाते हैं घुड़ साल में, जहां उनके पास कोई भी व्यक्ति नहीं था, और हंसों ने घुड़ साल में राजा नल की सगाई कर दी, राजा नल प सहित विदा कर दिया, दोनों हंस सम्मान सहित विदा हो करके चल देते हैं भीम सिखिर की तरफ, देखिये सरोताओ, हंसों को भीम सिखिर पहुचने में एक दिन का समय लगा, और एक दिन में हंस भीम सिखिर पहुच गई, जब राजा भीम ने देखा कि उसके हंस बापिश प्लोट आई हैं, तो राजा भीम उन्हें देख करके कहने लगा, अरे हंसों, तुम्हें छे महीने हो गई, तुम कहां चले गई थे, मैंने तुम्हें इंद्रपुरी भीजा, क्या महराज इंद्र ने आपको इतने समय तक रोके रखा, आप इतना कैसे रोक गई, हंस कहने लगे राजा, हम क्या बताएं, तो ये बात, राजा भीम ने सुनी, भीम कहने लगे, कहो अंसों, क्या बात है, जिसे आप बताना नहीं चाहते, जिस बात को आप छिपाना चाह रहे हैं, कि महराज भीम, जब हमें दर्शे गए थे, तो मार्ग में बादलों ने घेर लिया, तीब रादी आई, और उसमें हम एक नर्वर गड़ नामक राज्य था, वहां गिर गए, जैसे हम गिरे, तो हमारे पंखों में चूए गुस गए, और उन चूओं ने हमारे पंख काट दी, हम उड़ने में सक्षम नहीं रहें, और वहीं नर्वर के महराज, राजा प्रथम के पुत्र, राजा नल, जो चार कला से अवतार भी हैं, और स्वैम देवराज इंद्र के समान सुन्दर हैं, उनसे भी बढ़कर उनकी कांती, उनकी ख्याती और बीरता है, ऐसे राजा नल, हमें उठा करके अपने घर ले गई, अपने राज महल में ले गई, जहां उन्हों होने छे महा तक हमारी सेवा की, और हमारे जब पंक आ गई, हम उड़ने में सक्षम हो गई, तो हमने तो उसकी दयालता और उसकी सेवा को देख करके, महराज भीम, तुमारी पुत्री दम्यंती का सिक्का, नरवर के राजा नल पर चढ़ा दिया, अब ये बात सुनकर के रा राजा भीम की महरानिक कमल्दे सुन रही थी, जब रानिक कमल्दे ने ये सुना कि इन हंसों ने मेरी पुत्री का सिक्का, नरवर के राजा नल पर चढ़ा दिया, तो क्रोधित हो गई, नेत्रों से आशूं की धार वहने लगी, और कहने लगी, अरे दुष्ठ हंसों, मेरी पुत्री तो तुमने कुए में डाल दी, मेरी पुत्री को मैंने तुम्हें राजा इंदर के पास भेजा था, कि मेरी पुत्री की सगाई राजा इंदर के यहां करके आओ, पर तुम तुम उसे ना जाने किस राजा के यहां दे आई, तुम से किस ने कहा था, कि आप इस तर ही है रानी इन्होंने बहुत अनर्थ कर दिया इन्होंने हमारी इज़त को धुमिल कर दिया इन्होंने तो राजा नलके यहां सगाई कर दी हमारी पुत्री देवराज इंद्र के साथ विभा करके जाती उस पुत्री का विभा इन्होंने एक साधारन से राजा के यहां कर दिय कहो रानी इन्हें क्या सजा मिलनी चाहिए कि इनको महराज मृतु डंड दिया जाए हिस रोता हो अब तो रानी कमल दे ने आदेश दिया कि इन हंसों को फांसी की सजा दी जाए इन्हें मृतु डंड दिया जाना चाहिए रानी ने तुरंत चार जल्लाद बुलाई जल्लादों को बुला करके उन हंसों को सौख दिया जल्लादों को कि जाओ इन्हें मार करके इनकी नित्रों को निकार लाओ इनके पंकों को फैंक दो इधर उधर देखिए स्रूताओ जब हो हंसों को मिर्टू डंड का आदेश मिल गया मौत की गड़ी निर्धारित कर दी गई जलादों ने हंसों को पकड़ लिया और मारने के लिए तलवार हाथ में ले ली तो जो व्यक्ति मरता है या किसी जीव को मारा जाता है तो राजाओं के यहां उसे छूट होती थी कि वो चाहे जिससे मिल सकता है जो उसका मन करे वो खा सकता है ये उसके लिए छूट होती थी तो राजा भीम ने पूछा कि हंसों तुम किसी कोछ खाना चाते हैं कि नहीं महराज किसी से मिलना चाते हैं कि हाँ महाराज मिलना अवस्य चाहते हैं कि किस से मिलना चाहते हैं कि आपकी पुत्री दम्यंती से देखिए स्रोताओ राजा भीम आदेश देते हैं जल्लादों को कि जाओ इन्हें एक गंटे तक मेरी पुत्री के यहां ले जाईए और मिला करके आओ लाओ देखो स्रोताओ जब हंसों को जल्लाद राजकुमारी दम्यंती के महल में ले गए तो हंस दम्यंती को देख करके रोने लगे दम्यंती बोली हंसो तुमारे रोने का कारण क्या है कि राजकुमारी हमने तुमारा बिभा ऐसे योग और सुन्दर राजा के साथ किया है जिसका तुम स्वेम भरण करना चाहती थी वही महराज नल चार कलासे अवतार परम दयानू और बड़े बीर है देवराज इंद्र भी उनका सामना नहीं कर सकते बीरता में और तुम्हारे पिता ने और तुम्हारे माता ने हमें मारने का आदेश दे दिया है जब ये बात दमियंती ने सुनी तो दमियंती ने हंसों को पुछकारा उनको सहलाया प्यार में बैठाया और कहने लगी कि चिंता मत करो मैं तुम्हारे प्राण नहीं जाने दूँगी मैं अभी अपनी माता और अपने पिता को ये यहां बुलाती हूँ और उनसे ये निवेदन करूँगी कि इन हंसों को प्राण दान दिया जाए खेस रोताओ राजकुमारी दमियंती ने अपने पिता और अपनी माता को महल में बुलवाया जब प्राणिक कमल्दे और महराज भीम गजमोतनी के कक्ष में पहुँचे तो गजमोतनी कहने लगी इन हंसों का कोई दोस नहीं है महराज इन हंसों ने वही काम किया जो इन्हें करना चाहिए था इन्हें इसलिए मुक्त कर दिया जाए इन्हें ये सजा माफ कर दी जाए राजकुमारी दमियंती अपने पिता से कहने लगी कि पिता जी इन हंसों का मुर्तु डंड माफ किया जाए ये निर्दोस हैं ये तो बिचारे आपका आदेश के अनुशार मेरे सिक्के को लेकर इंद्र लोग जा रहे थी लेकिन मार्ग में जब ये फस गए और राजा नल ने इनकी साहिता की तो महराज उसके उपकार के बदले में इन्होंने मेरा सिक्का राजा नल पर चढ़ा दिय इनकी इसमें कोई गलती नहीं नहीं है स्रोताओ दमियंती की बात सुनकर के राजा और रानी कमलदे और हंसों का जो डंड था वो माफ कर देते हैं कि जाए हम तुम्हें माफ करते हैं परन्तों तुम्हें हमारा ये काम दोबारा करना पड़ेगा तुम्हें इंद्र लोग जाना पड़ेगा और वहां दमियंती का सिक्का चड़ा के आना होगा स्रोताओ हंसों ने मना कर दिया कि महराज अब हम इतने उड़ने में सक्षम नहीं हैं हमारे नए पंख आये हैं और इनकी साहता से हम इंद्र लोग नहीं जा सकते हैं परन्तु राजा भीम के यहां इसके में दमियंती का नाम लखा अपना नाम लखा और राजकुमारी के विभा का समय लिख दिया विभा की सरतें लिखदी और शिक्क का भिजबा दिया इंद्र लोग के लिए स्रोताओ उन हंसों ने कोछी समय में अधिक समय नहीं लगाया इंद्र लोग को प्रस्थान करने में और लगातार सफर करने के बाद पहुँच जाते देवराज इंद्र के दर्वार में और जब हंसों का जोड़ा देवराज इंदर के यहाँ पोचा तो देवराज इंदर ने उन हंसों का बड़ा सम्मान किया देवराज इंद्र से हंस कहने लगे कि महाराज हम राजा भीम के हंस हैं और हमारे महाराज की पुत्री राजकुमारी दम्यंती बिभा के योग हो गई है और उसका सिक्का ले करके हम यहां आए हैं हे राजन आप इस राजकुमारी के सिक्के को स्विकार कीजी हमारा ये महराज का अनुक्रे है महराज का निवेदन है कि देवराज इंद्र हमारी सगाई अवस्य ले लेंगे स्रोताओ देवराज इंद्र तो नारद से पहले ही सुन चुके थे दम्यंती के बारे में देवराज इंद्र प्रशन हो जाते हैं कि वा, मेरे लिए ही दम्यंती जन्मी है और मैं ही दम्यंती से विभा करूँगा स्रोताओ देवराज इंद्रव सहर्स दम्यंती का सिक्का अपने उपर चढ़वा लेते हैं सगाई ले लेते हैं और हंसों को बड़े सम्मान के साथ बिदा कर देते हैं भीम सिखिर के लिए हंस भीम सिखिर में आ जाते हैं और राजा भीम को संदेशा दे देते हैं कि देवराज इंद्र ने आपकी पुत्री की सगाई स्विकार कर ली है देवराज इंद्र आपकी पुत्री का बरण करने के लिए तयार है राजा भीम तो इधर विभा की तैयारी करने लग जाते हैं उन्हें तो दम्यंती का विभा करना था परंतु उनके मन में एक संकाउत्पन हो गई रानी कमल्दे और राजा भीम मन में विचार करने लगे कि मेरी पुत्री की दो बरात आएंगी एक तो राजा नल आएगा नर्वर का नरेश और दूसरा देवराज इंद्र आएगा और यदि राजा नल नहीं माना तो देवराज इंद्र को उससे युद्ध करना पड़ेगा देवराज इंद्र के हातों नल मारा जाएगा और मेरे विभा में रक्त पात होगा ये आसंका भी उन्हें सता रही थी अब इधर देखिए स्रोताओ बिभा का समय नजदीक आ जाता है और राजा नलमन में विचार करने लगे कि अब मैं बिभा करने कैसे चलने क्योंकि मेरी रानी गजमोतनी को मैंने बचन दिया था कि मैं दूसरा विभा नहीं करूँगा देखिए स्रोताओ जब घूमासुर दैते मारा था राजा नलमने तो गजमोतनी ने तीन बचन ले लिये थे कि आप दूसरा विभा नहीं करोगे और यदि बचन करोगे तो महर बांद कर नहीं जाओगे ये आपको मुझे बचन देना होगा दूले बनकर नहीं जाओगे देखिए स्रोताओ राजा नल ये सोच रहे हैं वो बचन बार बार राजा नल के दिमाग में कौन रहे हैं राजा नल ने एक खत लिखा खत लिख करके अपने मित्र मनसुक को भेज दिया जब वो पत्र वहाँ खत को ले करके मनसुक के यहां पहुँचा और मनसुक ने वो पत्रका पढ़ी तो मनसुक कहने लगा कि ये नल क्या करने जा रहा है ये कैसे दूसरा विभा कर रहा है इसने पत्रका में विभा लिख रखा है परंतु क्या ये पागल हो गया है जब ये मनसुक ने पत्र का पढ़ी तो पढ़कर के पत्र का तैयार हो जाता है नर्वरगड चलने के लिए और कुछे समय में नर्वरगड आ जाता है नर्वरगड में राजा नल के पास आया और राजा नल से कहने लगा अरे नल, अरे मित्रव, तू क्या कर रहा है, बेकॉली हो रहा है, बचनों से फिर रहा है, अधर्म करने पर तयार है, अधर्म के लिए उतारू हो रहा है, तैने पचंद या था भावी गजमोतनी को, कि मैं दूसरा विभा नहीं करूँगा, परन्तु अब तुम क्या करने जा रहे हो, राजा नल कहने लगा, मित्रव, ध्यान से सुनने की बात है, हम चत्रिये हैं, और राजा है, मैंने बचन अवज से दिया था, परन्तु जब मेरे उपर सिक्का चड़ा दिया गया, मेरी सगाई हो गई, तो मित्र सोचिए, जिस लड़की का सिक्का मेरे उपर हो गई, और उसे कोई दूसरा नरेश, विभा करके ले जाए, तो चत्री जीवन के लिए धिक्कार है, इसलिए मित्रव, चाहे गजमोतनी मर, या नर्वर राजनस्ट हो जा, या नल मर, या मनसुक मर, कोई भी मर सकता है, लेकिन दमियनती से विभा अवश्य होगा, नल की बात सुनी, तुम मनसुक कहने लगा मित्र, तुम बहुत गलत काम कर रहे हो, परंतु देखिए, यदि ऐसी ही बात है, तो चलो, यहा नहीं, हम तुम दोनों चलेंगे, चुप चाप चलनाए, ना कोई बरात साथ में लेंगे, ना कोई सेना साथ में लेंगे, गजमोतनी भा बीडियो में सुनाओंगा, कल क्या होगा, देखते हैं, गजमोतनी मरती है, जीवित रहती है, नल दम्यंती का ये बड़ा अच्छा सुन्दर प्रशंग में आपकी सेवा में प्रस्तुत कर रहा हूं, यदि आपको बीडियो पसंद आता हो, स्रोता हूं, तो बीडियो को ल